और फिर मैंने उससे कहा अरे रुखो, यह डंबा क्या है? मुझी नहीं पता लेकिन अच्छा लग रहा है, देखते हैं अंदर क्या है वाँ, दो बड़े लॉली पॉप, बहुत बड़िया ओ, कुछ अजीब हो रहा है हाँ, पर मस लग रहा है अब हम जादूगर बन गए है हमारा नया रूप कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है क्या आप एक रंगिन चुनाथी के लिए तयार है? तो चलिए आसम! कुछ मुझे बता रही है, मेरे पास कुछ स्वादिस्ट है लेकिन मेरे पास नहीं है इसके अंदर कुछ बहुत तीखा है मुझे यह नहीं चाहिए, मुझे डर लग रहा है चलो चिंता मत करो, तुमने तो अभी तक खाया भी नहीं है चलो तुम थोड़ा शान्त हो जा, तब तक मैं शुरू करती हूँ मैं बस जानना चाहती हूँ कि इस सिरिंज में क्या है अरे, स्वादिस्ट बारिश, वाह हाँ, वो स्वादिस्ट था अब मेरे लिए अच्छा ट्रीट भी इनजार कर रहा है इस पैकेट के अंदर अभी तो यह किसी तरह की पाउडर की तरह लग रहा है यह पाउप रॉक्स है, कितना अच्छा मुझे यह पसंद आया, कितना मज़ा आ रहा है मैं यह सारा एक बार में खाना चाहती हूँ तब इसका असर और भी ज़्यादा होगा ओ, कितना हजीब, यह कुछ ज़्यादा ही हो गया इन पॉप रॉक्स में कुछ बहुत ही गड़बर है हाँ, सच में, तुम्हारी जीब बहुत नीली हो गई है हाँ, मदद करो हाँ, इस बग तुम्हारी नीली जीब को यह सिरिंज ठीक कर सकती है धन्यवाद यार, अब मुझे ठीक लग रहा है मुझे तो लग रहा था है, मैं जिन्दगी पर उस नीले जीब के साथ ही भच जाती सूजी, अब तुम देखो, तुम्हें क्या मिला है पर मुझे पता है क्या है और मैं यह भी जानती हूँ कि इसके अंदर जो भी हो, बहुत तीकी होगी मुझे बेशक चिप्स बहुत पसंद है पर यह वाले मेरे लिए नहीं है लेकिन खाना तो पड़ेगा कितना बुरा मेरे जीब तो लगवा पिघली गई है नहीं, मुझे यह बगवास नहीं खाना हाँ, मैं समझ सकती हूँ, पर नियम तो नियम है तुम्हें करना ही होगा ठीक है, पर आग लगेगी तो तुम्हें ही बुझाना होगा जैस, सब तुम्हारी गलती है मुझे पता है कुछ बुरा होने वाला है अजीब है, वो कितने देर से गई हुई है लगता है वो आ रही है मैं पहुच गई, वो मेरे जिन्दगी की सबसे लंबी और खतरनाक फ्लाइट थी तुम्हें मुझे लगवग मारी दिया था तुम ऐसा कैसे कर सकती हो अरे शान्त हो जा जैस, मजे दार तो था न वा, देखती हूँ मुझे क्या मिला है किसी तरह के मगरमच की तरह लग रहा है प्यारा है, पर इसके साथ मैं क्या करूँ आउच, कितना अच्छा, एकदम असली के जैसा सोजी, मेरा मगरमच तुम्हे काटने आ रहा है मैं बीजी हूँ, मुझे अपना धक्कन उठाना है तुमारा धक्कन नितिजार कर सकता है या मगरमच तुम्हे काटने आ रहा है पकड़ लिया, ओ, कितना धर्दो रहा है मैंने कहाना मुझे मच्छो और अपना मगरमच यहां से हटाओ वाह, लगता है कि यह सिर्फ मगरमच ही नहीं है बाहर से मगरमच पर अंदर से स्वादिस लॉलीपॉप है उफ, मेरा लॉलीपॉप नहीं, यह मेरा है तो मैं ही इसे चाटूँगी अब तुम देखो उस धकन के नीचे क्या है अरे हाँ, मेरे लिए भी कुछ स्वादिस लिंदिजार कर रहा होगा उप्स, यह कुछ खाने के लिए नहीं है यह एक बटन है शायद मैं अगर इसे दबाऊं फिर कुछ अच्छा आ जाए यह क्या हो रहा है मुझे डर लग रहा है यह क्या है सब कुछ इतना हजीब क्यों है देखो कुछ तो आया तुम क्या कर रहे हो मुझे इसे क्यों बांध रहे हो लगता है कुछ बहुत यह खतरनाक है उसने कहा कि मैं इसे सिर्फ गलब्स पहन कर खा सकती हूँ अजीब है कि इसे छू नहीं सकते पर खा सकते है तो खाओ ना, मुझे बताओ कैसा है किसी वज़े से मुझे उतनी भूक नहीं लगी है पर आसा है कि कुछ मीठा हो ओके यह क्या? इतना खटा? मुझे खटे कैंडी बहुत पसंद है अगर तुम्हें पसंद नहीं आया तो मैं खा लूँ मुझे वो पसंद आया मुझे और कैंडी चाहिए ओ, जेस तुमने इतने सारे क्यों खा लिए? अजीब लग रहा है ऐसा मेरे साथ पहले कभी नहीं हुआ आ, मुझे कुछ हो गया है हाँ, क्योंकि तुमने पूरा एक डबबा कैंडी खाया है मुझे जल्दी खुद को ढखना होगा कि मुझे कुछ हो ना जाए देखो, कैंडी ने तो मेरी कुर्सी में छेट बना दी तो पता नहीं तुम्हारे अंदर क्या चल रहा होगा मैं टॉक्सिक वेस्ट अब कभी नहीं खाऊंगी या क्या, मुझे एक टॉयलेट मिला है पर क्यूँ? और मेरे पास गमी आखे है और सिर्फ एक नहीं, काफी सारे यह बहुत बढ़िया है पर मैं इस टॉयलेट के साथ क्या करूँ? बाद में सोचना, मैं अपनी ट्रीट खाती हूँ मैं सच में जानना चाहती हूँ कि यह कितना स्वादिस्ट है अंदर कितना सिरफ है, यह कितना मीठा है और गमी भी बहुत अच्छे है देखो, इसी सिर्फ खाया ही नहीं, बल्कि इसके साथ खेला भी जा सकता है वैसे और मज़ा आएगा, अगर मैं यह सब एक बार में खालू वाह, वाह, क्या वो सच में इतना स्वादिस्ट है हाँ, पर बहुत सारे थे, मेरे गले में फस गया है मदद करो क्या, मैं मदद कैसे करूँ अरे हाँ, अगर कुछ फस जाये तो प्लंजर हमेशा काम आता है वैसे आम तोर पर इसे दूसरे स्थित्यों में इस्तिमाल किया जाता है हो गया, मैंने तुम्हे बचा लिया हाँ, और आमें तुम्हारी बहुत आभारी हूँ अब तुम भी अपना ट्वालिट खाओ वैसे भी, वो है क्या हाँ, अब समय आ गया है ये पता लगाने का ट्वालिट पता नहीं क्यों जरूत पड़ेगा पर इस लॉलिपॉप की तो मुझे जरूत है ये हमेशा जरूत पड़ते हैं अगर कुछ स्वाधिस्ट खाने का मन हो चुपा-चुप कमाल का होता है अच्छा है कि मेरे पास एक और था अरे वो कहां गया, जैस वो मुझे दो, लालची मुझे एक लॉलिपॉप भी नहीं खाने दिया तुमने मुझे पूछा भी नहीं था चोर और इस ट्वैलिट के अंदर ये पाउडर को लगा कर देखती हूँ ये खटा है इससे ये चुपा-चुप और भी मस्त हो गया सुजी ने मुझे अपना लॉलिपॉप नहीं खाने दिया पर कम से कर मैं उसका पाउडर खा कर देखूंगी जरूर स्वादिस छोड़ा ओ माफ करना ये मैंने क्या कर दिया चिंता मत करो मैं जल्दी से तुम्हारी उंगली तुम्हारे नाक से निकाल दूँगी वैसे ये मेरी गलती है तो मुझे करना ही होगा उफ कितना मुश्किल है ए धन्यवाद मैंने कहा था ना कि मैं जरूर मदद करूँगी हाँ तुम तो मेरी एकदम सची दोस्त हो क्या मैं ढकन पहले खोल सकती हूँ मुझे जानना है अंदर क्या है वाँ क्या सर्प्राइज है इतने सारे स्ट्रॉबेरी स्ट्रॉबेरी मेरा फेवरेट फल है इसलिए मैं यह सारे आराम से खा लूँगी पर ऐसे खाना थोड़ा बोरिंग है मुझे एक दिल्चस्प तरीका सोचना होगा हाँ यह थी मेरी बेरी ट्रेग पसंद आई जैस हाँ बहुत अच्छा और सिर्फ एक ही नहीं मैं जितने बेरी चाहूं उतने पकड़ सकती हूँ यह बहुत मज़ेदार है वाँ सूजी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए अगर मैं एक स्ट्रॉबेरी ले लू बिल्कुल नहीं इससे पहले कि मुझे गुसा है वो बेरी वापस दे दो तुम मेरी ट्रीट लेना चाहती थी तुमने हिमत कैसे की मुझे बस कुछ स्वादिश खाना था तो अपने ढकन खोल कर देखो हो सकता है कुछ अच्छा मिल जाए अरे हाँ बड़ी आइडिया है वाँ ये एक लॉली पॉप है कितना बड़ा और सुन्दर लेकिन इसके अंदर क्या है ये तो एक कॉक्रोच है मुझे यह नहीं चाहिए तुम इतना क्यों डर रही हो अंदर का कॉक्रोच हिल भी नहीं सकता है तो खाओ मैं मदद करती हूँ कैसा लगा का था ना कि कुछ डरावना नहीं है हाँ अब तो ठीक है कॉक्रोच वो डंडे पर आ गया है कहां मुझे पता था यह बहुत बुरा होने वाला है अब इस कॉक्रोच को मेरा सामना करना होगा अब मैं इसे मार्द कर रहूंगी यालो यह तुमारे लिए है यालो अरे अब यह तो जूतिया पर चल रहा है जो आखिरकारा वो कॉक्रोच गया यह इधर है इधर एकदम मेरे सिर पर मुझे बचाओ हाँ अगर तुमारा उस जूतिया से कुछ नहीं हुआ तो मेरे इस बड़े चपल से काम हो जाना चाहिए अब तो कॉक्रोच गया और तुम भी आप मल्टी डूपर हमेशा ऐसे ही मज़ेदार चुनौतियां और प्रतियों की ताप आएंगे यह सिर्फ मज़ेदार ही नहीं बलकि बहुत स्वादिस्ट भी होते हैं क्योंकि हमेशा हमारे पास तरह-तरह के ट्रीट होते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप किसी भी वीडियो को मिस ना करें